हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Reema, welcome to my channel. आज मैं पुराने pant में चैन लगाना बताऊंगी। इसके लिए मैंने जीन्स का pant लिया है, ये देख सकते हैं इसका चैन ख़राब हो गया है यहाँ पे। तो ये वाली पुरानी चैन को मैं यहाँ से निकाल के नया वाला चैन, ये वाला चैन यहाँ पे लगाऊंगी। तो पहले तो हमें इस पुराने वाले चैन को यहाँ से निकालना है। तो इसे निकालने के लिए मैंने धागा कट करने वाला लिया है, देख सकते हैं। अगर इस टाइप्स का नहीं है तो आप किसी ब्लेड का भी यूज कर सकते हैं ये निकालने के लिए। तो पहले हम इसकी मदद से ये पूरे धागे को यहाँ से देखिए ऊपर से लेके यहाँ से पूरा यहाँ तक हम खोल देंगे इस पूरे धागे को, और ये पुराने वाले चैन को यहाँ से निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ से ये निकाल लेती हूँ। तो बिल्कुल इसी प्रकार आपको भी इस धागे को कट करके निकालना है। तो बिल्कुल इसी प्रकार मैं निकाल लेती हूँ। ये निकालने में आपको दस पंद्रह मिनट लग जाएगा। तो ये देख सकते हैं, एक बार आप अगर जीन्स वाले pant में चैन लगाना सीख जाएंगे तो आप किसी भी pant में चैन लगाना बहुत ही आसान तरीक़ों से सीख लेंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो ये चैन मैं यहाँ से निकाल लेती हूँ। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी निकाल लेना है। तो यहाँ पे जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है, आहिस्ते आहिस्ते निकालना है, नहीं तो ये यहाँ से अगर कपड़ा कट जाएगा तो pant अगर नया हो तो ख़राब भी हो सकता है। तो इस तरीके से आपको आराम से धागे को कट करना है पूरे को, और बिल्कुल इसी प्रकार कट करते हुए आपको पूरे चैन को यहाँ से निकाल लेना है। तो देखिए ये मैं निकाल लेती हूँ। तो जैसे मैंने इस साइड में निकाला है, दूसरे साइड में भी कर लूँगी। तो ये देख सकते हैं मैंने इस साइड से भी इस चैन को निकाल लिया है। यहाँ से पूरे को मैं इस प्रकार निकाल देती हूँ। तो इस तरीके से ये पुराना वाला चैन निकल गया है। अब उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं ये, ये वाला जो सिलाई है ऊपर की तरफ, ये इसको भी हम यहाँ से निकाल देंगे। तो इसको भी आप इस प्रकार ब्लेड या फिर इस तरीके से धागा कटर से कट कर सकते हैं। और उसके बाद आपको देखिए इस तरीके से ये खोलने के बाद ये सारा जो धागा है आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है इस प्रकार। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब क्या कर यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरे मैंने दोनों को इस तरीके से पूरा धागे को निकाल लिया है। अब ये पुराना वाला चैन है और ये वाला नया वाला, हम इसके बराबर इस तरीके से देखिए नाप के कट कर लेंगे। अगर बड़ा होगा तो आप इस प्रकार जितना बड़ा होगा कट कर दीजिए। तो ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, बिल्कुल बराबर ही है। यहाँ से मैं थोड़ा सा ये कट कर देती हूँ। तो अगर आपका चैन छोटा हो जो आप लगा रहे हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं बिल्कुल इस प्रकार से। देखिए अगर छोटा हो तो इस तरीके से आपको लगाना है। तो ये मान लीजिए आपका छो-, चैन छोटा हो तो इस तरीके से आपको यहाँ तक आएगा, जहाँ तक आएगा वहीं तक ये सिलाई इस तरीके से ऊपर से आता है। तो छोटा भी आप लगा सकते हैं या फिर बड़ा होगा तो आप कट करके भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे ज़्यादा बड़ा नहीं था तो मैंने यहाँ से थोड़ा सा कट कर दिया है। अब ये वाला जो उजला वाला यहाँ पे दिया है इस तरीके से इसको निकाल देती हूँ, नहीं तो सुई अगर इस पे पड़ेगा तो सुई टूट सकता है। तो मैं यहाँ पे पेचकस की मदद से ये निकाल देती हूँ मैं। देखिए तो इस तरीके से मैं दोनों निकाल लूँगी।
अगर नहीं भी निकालेंगे तो ये अंदर की तरफ छिप जाएगा। यहाँ पे मैंने निकाल दिया है। अब इसको मैं यहाँ पे लगाऊंगी। तो देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे बराबर करके रखना है। तो बिल्कुल इस तरीके से ऊपर से बराबर करके रखिए और उसके बाद ये वाला देखिए इसके ऊपर से इस तरीके से हम ये वाला कपड़ा को ऐसे रख देंगे। तो बिल्कुल इस तरीके से रखने के बाद इसके ऊपर सिलाई लगाना है। तो यहाँ पे मैं पिन से इसको अटैच कर देती हूँ। देखिए इस तरीके से, और पूरा नीचे तक बिल्कुल इसी प्रकार इसके बराबर रखना है चैन को और इसके ऊपर से ये पैंट वाले कपड़े को रखना है और बिल्कुल इस प्रकार आपको यहाँ पे पिन लगा देना है और इसी पे आपको किनारे किनारे सिलाई कर लेना है। तो ये सिलाई करने के बाद जो पैंट का फ्लाई होता है और चैन और पैंट वाला पार्ट तीनों इस तरीके से अटैच हो जाएगा। देखिए यहाँ पे मैं डबल कर लेती हूँ क्योंकि ये जीन्स है। अगर नॉर्मल pant है तो आप सिंगल भी चला के छोड़ सकते हैं। ये जीन्स है तो मैंने यहाँ पे डबल सिलाई किया है, ये देख सकते हैं इस तरीके से ये सिलाई आएगा। अब उसके बाद क्या करना है, इस तरीके से अंदर के साइड में दोनों तरफ से कर देना है और बिल्कुल इसके ऊपर एक सिलाई कर लेना है ताकि ये चैन इसमें अच्छे से फिक्स हो जाए और यहाँ से ना निकल पाए। तो बिल्कुल इस तरीके से आपको इसके ऊपर एक सिलाई कर देना है। देखिए मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा लिया है। अब इधर से हमें इसमें अटैच करना है। तो पहले आप पैंट को इस प्रकार देखिए इसमें अटैच करना है तो पैंट को पहले आप उल्टा कर लीजिए इस तरीके से, इस साइड से। तो इस तरीके से करने के बाद आपको देखिए इस प्रकार इसके ऊपर रखना है ऐसे, और इस तरीके से हमें इसके ऊपर सिलाई करना है। तो ये जो चैन है इसके ऊपर इस तरीके से ये लगभग एक इंच की दूरी पे आता है ये वाली सिलाई। देखिए तो इस तरीके से आप पहले इस पर एक निशान भी बना सकते हैं। अगर आपको इस तरीके से नहीं होता तो एक इंच की दूरी पे इस प्रकार नीचे से ऊपर तक आप निशान लगा लीजिए। देखिए मैं निशान लगा देती हूँ और इसी पे आएगा ये वाली सिलाई। तो इसको इस तरीके से यहाँ पे बराबर करके रखेंगे और देखिए यहाँ से ये आधा इंच तक लगभग छूट जाता है बाहर की तरफ कपड़ा और आधा इंच ये चैन रहता है। तो इस तरीके से एक इंच की दूरी पे ये वाली सिलाई आता है। तो हमें इसको बिल्कुल यहाँ पे इसको बराबर करके रखना है। आप चाहें तो यहाँ पे ऊपर की तरफ बटन लगा लीजिए और उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से रख के देखिए कहाँ से आ रहा है, तो यहाँ से ही आएगा। तो अब इस तरीके से हम यहाँ पे रखते हुए पूरा चैन को इसमें अटैच कर लेंगे सिलाई करके। तो इस पर मैं सिलाई कर लेती हूँ।
तो बिल्कुल उसी जो मैंने निशान लगाया है उसी पर रखते हुए इस तरीके से मैं अटैच कर लूँगी। तो ये देख सकते हैं मैंने इस पर सिलाई लगा के इसको अटैच कर लिया है। अब हमें इस तरीके से सीधा करके आप देख सकते हैं ये इस प्रकार आएगा। अब हम इस वाली सिलाई को यहाँ पे लगा लेंगे पहले। तो इसको आपको इस तरीके से बराबर करके रखना है इसके ऊपर, और ये जो चैन है उससे आधा इंच ऊपर तक हम ये वाली सिलाई लाएंगे। तो इस तरीके से आप पहले बराबर करके रखिए और जो चैन के इस तरीके से आधा इंच ऊपर तक ये वाली सिलाई आप इसके ऊपर इस तरीके से करके चला लीजिए। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके से हमें सिलाई करना है। ये वाली लाएंगे और फिर यहाँ पे डबल करूँगी, क्योंकि यहाँ पे डबल सिलाई था तो मैं डबल कर लूँगी। अगर आपके पास सिंगल हो तो आप सिंगल भी चला सकते हैं। तो बिल्कुल यहीं से इस तरीके से लगाना स्टार्ट करूँगी। देखिए इस तरीके से रखते हुए और जहाँ तक मैंने निशान लगाया है बिल्कुल वहीं तक ये, ये वाली सिलाई कर लूँगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सिलाई लगा लिया है। अब क्या करेंगे, इस तरीके से मैं खोल देती हूँ चैन को और ये यहाँ पे हमें एक और सिलाई करना है ये ऊपर की तरफ। तो इसको ये जो मैंने यहाँ पे जॉइंट किया है इसको सीधा कर देना है अंदर से बिल्कुल, और इसके ऊपर ऐसे हमें एक इंच की दूरी से सिलाई करते हुए यहाँ तक इस प्रकार गोलाई से लाना है। तो ये जो सिलाई है चैन के ऊपर आएगा और यहाँ से इस तरीके से आधा इंच की दूरी से एक और सिलाई करूँगी मैं। तो यहाँ नीचे से बिल्कुल अच्छे से बराबर करते हुए इसके ऊपर सिलाई करना है। देखिए, और ये जो नीचे के साइड वाला कपड़ा है इस साइड में जो हमने फ्लाई है ये दूसरे साइड का फ्लाई है, बिल्कुल इस तरीके से आपको इस साइड में कर लेना है, नहीं तो सिलाई से दब दब जाता है कभी-कभी। तो इसको आपको इस साइड में इस तरीके से करके रखना है और तब आपको ये सिलाई करना है। और जब आप नीचे आएंगे, देखिए यहाँ से गोलाई के पास आएंगे तो इसको आपको नीचे से सीधा कर देना है। देखिए, और इस प्रकार इस पर सिलाई करना है। तो ये जो सिलाई है आपको चैन के ऊपर आता है आधा इंच तक लगभग। अब यहाँ से घुमा के यहाँ पे मैं एक और डबल सिलाई कर दूँगी। ये जीन्स है तो यहाँ पे हर जगह डबल डबल सिलाई है, तो मैंने यहाँ पे भी डबल सिलाई लगा लिया है। अब उसके बाद यहाँ से आपको अंदर की तरफ करना है इस कपड़े को, देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे भी इस तरीके से सिलाई लगा के आपको यहाँ पे फिक्स कर देना है ताकि यहाँ से ना निकले। तो ये संभाल के लगाना है, ये थोड़ा मोटा कपड़ा है जीन्स का, तो नॉर्मल pant में तो आप बिल्कुल भी आसानी से लगा सकते हैं। थोड़ा जीन्स में इस तरीके से मोटा होता है कपड़ा तो आपको इस पर आस्ते आस्ते सिलाई करना होता है, नहीं तो सुई टूटने का डर रहता है। तो इस प्रकार मैंने पूरे में सिलाई लगा लिया है।
ये देखिए इस तरीके से ये बटन लग जाएगा। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं, देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से चैन लग गया है। ये देखिए। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.